हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल RojgarwithAaru पर। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे gds के Transfer rules के क्या क्या आपके Transfer rules है, ज्वाइन करने के कितने टाइम बाद आप Transfer ले सकते हैं और क्या उसकी कंडीशंस रहने वाली है। तो ये सारे डिस्कस है वो Transfer को लेकर आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो जो भी चैनल पर नए हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि gds की टोटल नोटिफिकेशन है वो आपको इस चैनल पर मिलती रहे टाइम टू टाइम, और अदर वैकेंसीज़ की अपडेट भी और स्टडी मटेरियल भी आपको इस चैनल पर अवेलेबल करवाए जाते हैं। तो उसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो जो जिस, जो जो जिस स्टेट से अपना होम स्टेट और जहाँ पर ड्यूटी आई है वो ड्यूटी स्टेट है वो अपना एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे ताकि म्यूचुअल Transfer वालों के लिए एक छोटी सी हेल्प है वो हो सके। तो अपना होम स्टेट बताएंगे कमेंट में और जहाँ पर आपकी जॉब है, जॉब आई है वो स्टेट है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। क्या इस वीडियो में हम जानेंगे gds की Transfer कंडीशंस, क्या क्या आपके Transfer की कंडीशंस है वो है वो रहने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपको सब कुछ है वो अच्छे से समझ में आए। तो सबसे पहले हम पहला पॉइंट देखते हैं, the maximum number, the maximum number of, number of chance to be provided for male gds shall be 2 chances and 3 chances for female gds in entire term of engagement. आपको पूरी लाइफ में जो भी gds के मेल कैंडिडेट्स हैं उनके पास दो चांस होते हैं और जो भी फीमेल कैंडिडेट्स जो gds के अंडर आती हैं उनके पास है पूरी लाइफ में 3 चांस होते हैं। उसके बाद सेकंड पॉइंट हम देखते हैं, दी gds में apply for Transfer maximum, Transfer to a maximum of 10 D, GDS, GDS post, GDS post in order of preference in one division at a time. The transfer will be at own cost of gds. कि जितने gds है, gds candidates हैं वो एक समय में एक डिवीज़न में ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में मैक्सिमम है वो 10 gds पदों पर है वो Transfer के लिए आवेदन कर सकते हैं। और ये जो Transfer रहेगा वो उनकी अपनी कॉस्ट पर यानी कि अपने पैसों पर है वो Transfer होगा। उसके बाद हम थर्ड पॉइंट जानते हैं कि थर्ड पॉइंट में क्या दिया है। Refusal to accept the limited transfer order shall be construed as one chance of limited transfer available by gds. The gds however may have the option to withdraw the request within 15 days of the submission of the application for transfer, uh, which will not be counted uh, as a chance available under the limited transfer facility. तो ध्यान से देखिए, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट है वो आपका पॉइंट यहाँ से बनता है। इस, इस पॉइंट में ये कहा है कि Refusal the accept the limited transfer order shall be construed as one chance of limited transfer available by GDS. कि gds में आपका जो Transfer है, Transfer के आपके जैसे ही आप Transfer के लिए अप्लाई करते हैं और वो अप्लीकेशन है वो आपका जो है वो आपका सीमित Transfer आदेश है उसको स्वीकार करने से इनकार करने को, यानी कि जैसे कि मान लो आपने कहीं पर किसी भी फील्ड में अप्लाई किया Transfer के लिए और वहाँ पर आपका Transfer हो गया और उसके बाद आप इनकार कर रहे हैं कि मैं यहाँ पर Transfer नहीं लेना चाहता, तो वो आपका Transfer का है एक चांस माना जाएगा कि आपका जो जैसे कि मेल कैंडिडेट्स को दो चांस मिलते हैं लाइफ में और फीमेल कैंडिडेट्स को तीन चांस, तो उसमें से आपका एक चांस है वो कट हो जाता है, यानी कि उसको Transfer माना जाएगा, आप एक्सेप्ट करें या ना करें। तो इसके बाद में एक और उन्होंने कंडीशन दिखाई है, GDS however may have the option to withdraw the request within fifteen days of the submission. इसमें उन्होंने बोला है कि जैसे ही आप Transfer रिक्वेस्ट भेजते, Transfer रिक्वेस्ट है वो सबमिट कराते हैं तो उस Transfer के लिए आवेदन जैसे ही आप देते हैं तो उस एप्लीकेशन के पंद्रह दिनों के अंदर है वो आप अपना अपने रिक्वेस्ट है वो वापस ले सकते हैं। उसमें पंद्रह दिनों का आपको टाइम है वो मिल सकता है, तो उसमें आप है वो अपना रिक्वेस्ट है वो वापस ले सकते हैं। तो ये आपके पास है वो एक चांस होता है। तो यही था इस पॉइंट में। उसके बाद में और ये आपका जो पंद्रह दिनों के अंदर आप जो Transfer है वो एप्लीकेशन अगर आपकी अप्रूव हो जाती है कि आपको आपका Transfer है वो रुक गया है, अभी नहीं होगा, जैसे आप अप्लाई कराएँगे पंद्रह दिनों के अंदर कि मैं Transfer नहीं चाहता या चाहती, तो वो है आपका जो पॉइंट है वो कट नहीं होगा, आपको आपका जो चांस है वो उतने ही रहेंगे जितने पहले दो थे तीन थे मेल फीमेल कैंडिडेट के लिए। तो ये इस पॉइंट में था। उसके बाद में फोर्थ पॉइंट को हम जानते हैं, Transfer request may be submit submitted any time during the year, however the GDS should have completed minimum engagement. कि जो आपकी Transfer की रिक्वेस्ट है वो आप आ, आ, साल के किसी भी टाइम है वो सबमिट करवा सकते हैं। And GDS should have completed completed minimum engagement period of one year. इसके लिए आपको Transfer के लिए आपको एक साल की जो आपकी सर्विस टाइम है वो एक साल का आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और ये अभी फ़िलहाल के लिए एक साल का है, लेकिन आपका इकतीस बारह दो हज़ार पच्चीस के बाद यानी कि दो हज़ार छब्बीस में है वो आपका दो साल का हो रहा है। तो इसके लिए मैं एक छोटी सी क्लिप है वो प्रूफ के तौर पर आपको एक ऑफिशियल नोटिस आई है, मैंने कोई मेरी तरफ से नहीं कहा, इसलिए एक छोटी सी क्लिप है वो यहाँ पर लगा दी जाएगी, वो आप देख सकते हैं।
तो अभी फ़िलहाल के लिए जिन्होंने भी 2024 में ज्वाइन किया उनके लिए है वो एक साल का Transfer रूल है आपका है, तो उनको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट को हम जानते हैं, हैं mutual exchange transfer facility shall be available to all GDS on completion of one year engagement period. कि म्यूचुअल Transfer के लिए आपको जो भी gds है अपनी सर्विस का एक साल कंप्लीट कर लेता है वो अपना म्यूचुअल Transfer करा सकता है। ये 2026 के बाद भी एक साल का ही आपका म्यूचुअल Transfer का जो पीरियड है वो है। एक साल के बाद आप जैसे ही आपकी सर्विस में एक साल आपको कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आप म्यूचुअल Transfer है वो अपना म्यूचुअल ढूंढ सकते हैं। Mutual exchanges case can be done immediately on receipt of application subject to fulfilment of eligibility condition. तो इसमें उन्होंने ये बोला है कि जो भी म्यूचुअल एक्सचेंज म्यूचुअल Transfer आप करवाते हैं तो अगर वो आपकी शर्तों के मतलब अधीन होता है, आपकी शर्तों के खिलाफ होता है, तो उस रिक्वेस्ट को प्राप्त होने पर म्यूचुअल Transfer मामले को है आपको जो भी आपका म्यूचुअल Transfer मामला है वो आपका इमीडिएटली तुरंत है वो निपटा दिया जाएगा, वो आपका एक्सेप्ट नहीं होगा। फिर आपकी आपको कंडीशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, जो सारी शर्तें हैं वो कंप्लीट करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप अपना म्यूचुअल Transfer है वो कराएँ। उसके बाद में सिक्स्थ पॉइंट हम देखते हैं, the transfer order shall take effect after all verification form formalities which caste education police verification report T C have been completed. तो इसमें उन्होंने ये बोला है कि आपका जो Transfer है वो आपका सभी ऑल वेरिफिकेशन जैसे कि आपकी फॉर्मेलिटीज़ फॉर्मेलिटीज़ जैसे कि कास्ट की हो गई, एजुकेशन की हो गई, पुलिस वेरिफिकेशन हो गई, वेरिफिकेशन रिपोर्ट, ये सारी कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद ही आपका जो Transfer है वो कंप्लीट होता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट को हम देखते हैं, trans transfer request of GDS who are under put off duty or against whom any disciplinary action, police case or court case is pending will not be uh, entertained. तो इस इस पॉइंट में ये बोला गया है कि जो भी आप gds कैंडिडेट है वो ऑफ ड्यूटी रहता है या फिर उस पर कोई भी केस चल रहा है या फिर कोई भी उसने अनुशासनहीनता की है या फिर कोई भी कोर्ट में केस चल रहा है तो उसका Transfer रिक्वेस्ट है वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो पेंडिंग ही रहेगी फिर उनकी। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट में बोला है कि GDS past engagement period will be counted for assessing the eligibility for appearing for appearing in departmental examination as well as annual increment. कि आपका जो पास्ट एग्जाम एंगेजमेंट पीरियड है वो आपका काउंट होगा आपके डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम के लिए और जो भी आपकी एनुअल इंक्रीमेंट आपकी जो भी वार्षिक आय वृद्धि होगी तो उसके लिए वो है काउंटेड होगा। और GDS will not have any claim to go back the previous engagement division. और gds के पास है कोई भी क्लेम नहीं होगा पिछले डिवीज़न में वापस जाने के लिए। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। When a GDS when a GDS transfer at his her own request and the transfer is approved uh, by competent authority, she will uh, uh, she he will rank junior in the seniority list of the new unit. तो इस पॉइंट में उन्होंने बोला है कि जो भी जब किसी gds को उसके खुद के रिक्वेस्ट पर Transfer किया जाता है और वो Transfer है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा आपका स्वीकार कर लिया जाता है, तो आप उस नई यूनिट की सीनियरिटी लिस्ट में है उस इकाई से जूनियर रैंक पर आप रहेंगे। तो यही इस पॉइंट में उन्होंने बोला है। तो I hope इतना ही आपका जो था वो Transfer की फॉर्मेलिटीज़ थी। आपके पास टाइम रहता है, चांस आपके पास दो से तीन रहते हैं, मेल फीमेल मेल के लिए दो और फीमेल के लिए तीन चांस रहते हैं। और एक साल की आपको सर्विस है वो कंप्लीट करने के बाद वो आपका Transfer आप ले सकते हैं। और ये आपका जो Transfer आप ऑनलाइन पोर्टल पर करवा सकते हैं। और आपका जो Transfer आप म्यूचुअल Transfer और म्यूचुअल Transfer और डायरेक्ट जो Transfer है वो एक साल के बाद आप ले सकेंगे। तो I hope video आपको समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और जो जो चैनल पर नए हो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही नोटिफिकेशन और अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम है वो मिलती रहे। और दो साल के जब भी आपका दो साल का ऑफिशियल नोटिस रूल और आता है तो आपका अपडेट है वो आपको दे दी जाएगी। फिलहाल के लिए आपका एक साल है तो टेंशन फ्री रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।